अस्सलाम वारेकुम स्वास्तियकाल नमस्ते कैसे हो अच्छे हो मैं भी बहुत अच्छा हूँ मीडिया वाले दो दिन से स्री देवी जी के घर के बार खड़े हुए है पलत उपलत उन्यूस चला रहे है इधर की उधर की अब जाने वाले तो चले गए अल्ला उनकी आत्मा को शांती दे उनकी रूप को सुकून दे फेक निउस गंदे निउस चला रहे कुछ भी निउस चला रहे दो दिन से उनके घर के बार खड़े है एक बाजपा के नेता ने नो बच्चे गारी से कुचल दिये वो नहीं दिखा रहे नीरव मोदी का मैटर थंडा कर दिये वो चोर हमारे पैसे लेकर बाग गया वो नहीं दिखा रहे सीरिया के मुसलमानों पे इतना जुल्म हो रहा है पांच दिन में साड़े 500 बच्चे मार दिये गए वो भी नहीं दिखा रहे जारो सीरिया के मुसल्मानों के लिए दूआ करना ये जो तस बच्चे बाचपा नेता ने माड़ा ले उनके लिए दूआ करना वो हिंदू थे मुसल्मान थे मुझे नहीं पता लेकिन उनके लिए दूआ करना और वर्ल्ड मीडिया भी साइलेंट है Being human be silent है हर आदमी स्रीदेवी जी के लिए ट् Johnny के लिए ट्वीट कर रहा है स्रीदेवी के लिए बोल रहा है लेकिन ये जो जल्म हो रहा है उसके खिलाप कोई नहीं बोल रहा है इसका मतलब कयामत के आसार कयामत ही है ये समझ लो फलिस्तीन पे जो जुल्म हो रहा है ये कियामत है यूमन राइट्स के जो कुत्ते है नितियानू के कुत्ते वो भी साइलेंट है अमरीका में कुछ होता है तो ये साले ट्वीट करते है कहीं कोई जापान में मर जाता है तो ये साले ट्वीट करते है यूमन राइट्स वाले अवे सीरिया देश नहीं है क्या पलिस्तीन लोग देश नहीं है अवे आर्मी से जंक करो बच्चों को मार रहे हो सिविलियन्स को मार रहे हो शर्म आनी चाहिए और सबसे बड़ी शर्म तो सारे नपुन सकों को आनी चाहिए अब इसमें कोई संगी आके ये कहेगा ना कोई भी कुता तो उन कुतों से मैं ये कह दूँ अब ये कुतों यहां पर बात कुछ और हो रही है यहां पर तुम अपने बाप की जिसके डिने से तुम पैदा हुए हो मोदी और योगी का डिने मिकसर है तुम लोग सबसालो वो बात यहां मतले आना नीरव मोदी जो 11,400 करोड लेके भागा है ना वो सिर्फ मुसल्मानों के नहीं है वो तुमारे भी है वो सिकों के भी है वो सब के है तो जड़ा इनसानियत लाओ बे वरना अपनी अम्मियों से पूछो क्या अबबा का नाम मोदी तो नहीं है योगी तो नहीं है थोड़ी सरम कर लो बे थोड़ी सी अब मुझे गालिया देने से कुछ नहीं होगा यह याद रखना देश के जवान कॉंस्टेबल सिंग साब गोलियों से चन्नी हो गए उनके अबारे में मीडिया न्यूज नहीं दिखा रही है सिंग साब आपको मेरा सलाम है अल्ला आपकी रू को सुकून दे आपकी आत्मा को शांती दे सब थंड़ा हो गया मीडिया भी एक दीन खुत्ते की तरह भुगती है फिर बंद हो जाती है और नीरव मोदी का स्कैम ठंडा हो गया और स्री देवी जी के लिए दुआ करिये प्रातना करिये ना के कई लोग तो ऐसे भी ट्वीट कर रहे हैं कि वो उनकी फेस्बूक पोस्ट बनाना शरम करो यारो शरम करो शरम करो और सीरिया के मुसल्मानों के लिए हर नमास में दुआ पढ़ो यारो नमास सबसे बड़ी ताकत है नमास में दुआ पढ़ो और अल्ला ताला उन्हें शिफा देगा जरूर देगा इन कुटों से उनको अल्ला ताला जरूर शिफा देगा अल्ला के वास्ते उनके लिए दुआ करो उनको दुआओं की बहुत दर्खवास्ते बहुत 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 जरूरत है उनके लिए दुआ करो रूख आप जाती है के पांच दिन में इतने सारे बच्चों को आ निद्याने औ कुते ने अल्ला उसको घारत करे अल्ला उसके बच्चों को त्वाओं याद रखना और अई धिकर का झुमा पे सुवाध रखना तुआओं में याद रखना है रहो और याद रखना पांश वक्त की नमाद ही सबसे बड़ी ताकत है और कोई हमें जालिमों के जल्म से बचा नहीं सकता है कुरान शरीप में लिखा है जब जब मुसल्मान नमास काइम नहीं करेंगे हमारे नभी की बातों पे नहीं चलेंगे कुरान में जो लिखा है वो नहीं करेंगे फिरकों में बटेंगे तब तब उन पे जल्म होगा और तब तब उन पे बादशाओं नाजिल होंगे और वो बादशाओं का नाम मैं तुम्हें बता देता हूँ नित्यानू नरिंदर मोदी आदित्यनात योगी इनको अल्ला ने नाजिल किया है क्योंके मुसल्मान एक नहीं है मुसल्मान नमाज नहीं पढ़ते मुसल्मानों ने नभी की सुन्नतों को बिल्कुल फॉलो नहीं किया है बिल्कुल फॉलो नहीं किया है नमाज हमारे नभी की आँखों का नूर था नमाज काइम करो यारो दुआओं में इतनी ताकत है कि आप सोच भी नहीं सकते हो आज जो तुम्हारा भाई बिना ये जैट सीक्यूरिटी बिना कमांडो बिना इसके गुमता है न ये समझ लो अल्ला ताला ने वादा किया है कि जो जो मेरे लिए आवाज उटाएंगे जो जो इसलाम के लिए खड़ेंगे लड़ेंगे उनके लिए लिए लला ताला खुद खुद हिफाज़त के लिए खड़े हो जाएंगे खुद और अल्ला कभी वादा खिलाफी नहीं करते उनके सारे वादे, जन्नत के वादे, सारे वादे सच्छे, यारो नमास पड़ो पांच वक्त की, मजाख नई करता हो, जिन्दगी आसान हो जाएगी यारो, बहुत आसान हो जाएगी, किसी चीज से डर नहीं लगेगा, कोई तुम्हारा बाल भी बाका नहीं कर पाएगा, तुछ भी नहीं सकते हो तो यारो हर नमाज में हमारे लिए भी दुआ करना सीरिया के लिए उनके बच्चों के लिए स्पेशल दुआ करना और हमारी अम्मी की मगफिरत के लिए भी दुआ करना दुआओं में याद रखना और अल्ला के जिकर का जुबां पे सुआद रखना अल्ला हाफिस